हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write the following decimal in expanded form. हमें इस किसमें लिखना है उसको एक्सपेंडेड में बाय 19.35 है, 19.35 पॉइंट के बाद हम अलग अलग पढ़ेंगे, 3 एंड 5, 35 नहीं पढ़ सकते इसको, 19.35। अब हमारे देखो पॉइंट से पहले तो ये वंस होता भाई, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, और ये हमारा होता टेंस, अगर आगे होती हंड्रेड और, लेकिन पॉइंट के बाद ये वाला थ्री जो हमारा होगा ये टेंथ होगा। क्या होगा? टेंथ। टेंथ का मतलब होता है कि वन अपॉन टेन, और ये हमारा इसको पढ़ते हैं हंड्रेड्स, यहाँ टेंथ से शुरू होता है टेंथ, और ये हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड का मतलब वन अपॉन हंड्रेड। अब देखो ये वन से ये टेन से, तो ये वन से ये टेन से, पॉइंट के बाद पॉइंट से पहले तो वैसे पढ़ते हैं हम करते हैं वन टेन, लेकिन यहाँ ये टेंथ और ये हंड्रेड। अब देखो वन टेन, टेन में हमारा कितना टेन इंटू कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा, ठीक है, वन है तो सॉरी टेन में है ये, तो क्या हो जाएगा वन इंटू टेन हो जाएगा टेंथ में, प्लस वन से हमारा कितना नाइन इंटू वन हो जाएगा, प्लस देखो थ्री टेंथ में इंटू वन अपॉन टेन होगा, और प्लस हंड्रेड में कितना है फाइव है, तो five into one upon hundred होगा। अब ये कैसा आएगा भाई, वन इंटू टेन टेन हो जाएगा, नाइन वन जा नाइन, प्लस थ्री वन जा थ्री अपॉन टेन हो जाएगा, और प्लस फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ये हमारा Expanded form हो गया पॉइंट वाले का। अब यहीं देखो यहाँ पे पॉइंट हमारा ट्वेंटी थ्री पॉइंट जीरो फोर, तो भाई ये वन से ये टेन से, तो टू इंटू टेन हो जाएगा भाई, और थ्री इंटू वन पे तो वन, प्लस जीरो इंटू टेंथ पे तो वन अपॉन टेन हो जाएगा, प्लस फोर के हंड्रेड पे जो है इसको पढ़ते हैं हम हंड्रेड, तो क्या four into one upon hundred हो जाएगा, तो क्या आएगा टू हंड्रेड। देखो टेन टू जा ट्वेंटी, थ्री वन जा थ्री Expanded form, ठीक है, थ्री वन जा थ्री, और प्लस अगर हम इसको करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है, देखो जीरो हो जाएगा, जीरो को वन के मल्टीप्लाई आएगा जीरो, और ये अपॉन में टेन है तो टेन का अगर जीरो करेंगे तो जीरो ही आता है, तो हम इसको जीरो ही लिख सकते हैं यहाँ पे, और फोर अपॉन हंड्रेड। अब यहाँ तो जीरो है तो ये तो जीरो रहेगा भाई, प्लस जीरो अपॉन टेन हो जाएगा, प्लस जीरो अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, प्लस एट अपॉन थाउजेंड हो जाएगा, ओके, क्योंकि टेंथ हंड्रेड थाउजेंड। अगर हम इसको करेंगे तो जीरो प्लस, ठीक है, इसको सीधा टेन अपॉन वन थाउजेंड भी कर सकते हैं, क्योंकि ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ओके। ऐसे देखो अब हमारा वन टेंस हंड्रेड, हंड्रेड पे कितना है वन है तो हंड्रेड हो जाएगा भाई, टेंथ पे कितना है थ्री है तो थर्टी हो जाएगा भाई, हंड्रेड पे कितना है, ओह वन पे कितना है सेवन है तो सेवन हो जाएगा, प्लस देखो टेंथ पे कितना है फाइव तो फाइव अपॉन टेन, हंड्रेड पे कितना है जीरो तो जीरो अपॉन हंड्रेड, और थाउजेंड पे कितना है सिक्स तो six upon one thousand, okay.
ऐसे हमारा देखो ये वन से तो ये तो भाई एटी रहेगा। टेंथ पे देखो ये टेंथ होता तो वन अपॉन टेन हो जाएगा, ये हंड्रेड होता तो थ्री अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, और प्लस सेवन हमारा हंड्रेड और थाउजेंड पे तो सेवन अपॉन थाउजेंड हो जाएगा। ओके, देखो वन टेंथ हंड्रेड, हंड्रेड में कितना है फोर है भाई, तो फोर हंड्रेड हो जाएगा, प्लस टेंथ में जीरो तो जीरो ही रहेगा, और वन पे सेवन है तो सेवन। देखो टेंथ पॉइंट के बाद ये टेंथ होता तो सिक्स अपॉन टेन और ये फाइव अपॉन हंड्रेड। इस ढंग से हम डेसिमल को Expanded form में लिख सकते हैं। ओके।